नमस्कार मैं हो किरन और पिटिफुल हमेशा हिंदी चानल में आपका स्वागत है आज मैं आपको ओट्स के फाइदों के बारे में बताने जा रही हूँ जो की सौंदर ये लाब है ओट्स जिसे हिंदी में जैई भी कहा जाता है आसानी से पच जाने वाला फाइबर का जबरदोस्ट त्रोत है ओट्स में कैलशियम के साथ साथ फॉस्फिरस और पोटैशियम भी काफी अधिक मातरा में होता है Oats के आटे से दलिया भी बनाया जाता है जो की health के लिए काफी beneficial होता है Health के साथ-साथ Oats हमारे skin को weight loss करने में diabetes और अन्य कई चीजों के लिए फीफाइदे मन माना जाता है तो आईए देखते हैं इस वीडियो में Oats के सौंदरिय लाब और बाकी के भी लाब Oats रुदय सबंदी बिमारियों के खत्रे को कम करता है Oats में खुफ fiber मौजूद होते हैं इसलिए ये दिल के लिए बहुत ही अच्छा होता है और इसमें पाया जाने वाला beta-glucane fiber blood cholesterol level को नियंत्री रखता है इसलिए अगर आप रोज Oats का सेवन करते हैं तो आपका हार्ट हमेशा healthy बना रहता है Oats वजन नियंत्रीट करने में भी सायक है ज्यादा तर मसाले खाना खाने से बौडी में चर्बी बढ़ जाती है इसलिए Oats का सेवन फायदे मन्द होता है Oats में Insolubal or Solubal Fiber होते हैं जो चर्बी कम करने के लिए काफी अच्छे होते हैं साथ ही प्रोटीन भी होने के कारण पेठ हमेशा भरा रहता है जो लोग जीम नहीं जा पाते या व्यायम नहीं कर पाते वो Oats खाके अपना वजन जल्दी आसानी से कम कर सकते हैं ये बहुत ही अच्छा नुस्का है एक बर जरूर आजमाएं डाइबिटिस पेशन के लिए भी Oats या फिर Oats से बना कोई भी पधार्थल लाब दैक होता है शुगर को नियंत्रिट करने के लिए भी Oats खाना चाहिए Oats में कार्बो हाइडरेट काफी अच्छी मातरा में होता है जो आपके शरीर को उर्जा देता है फाइबर की मातरा अधिक होने के कारण ये धीरे धीरे पचता है जिसके वज़े से बलड में ग्लूकोस का लेवल बढ़ता है तो देखा आपने Oats शुगर पेशेंट के लिए काफी फाइदे मन्द है समरन शक्ति बढ़ाने के लिए भी Oats बहुत फाइदे मन्द है ज़्यादा तर बुढ़ापा आने पर समरन शक्ति कम होने लगती है जिसके कारण कई तरह की मानसिक बिमारिया भी हो जाती है ऐसे में अगर हम अच्छे से खाने पान का ध्यान रखे तो समरन शक्ति बढ़ सकती है इसके लिए अगर हम Oats का सेवन हमेशा करते रहे तो बुढ़ापे में भी हमारी समरन शक्ति स्ट्रॉंग बनी रहेगी कैंसर जैसी बड़ी बिमारियों के लिए भी हम Oats का इस्तिमाल कर सकते है Oats में लिंगन्स और एनरेवन पाए जाने से जो हमें कैंसर से लड़ने में मदद करते है एंट्रोलेक्टोन विशेश रूप में स्तन और हार्मोन सभन्दी कैंसर को रोपने में सायक होते है तो Oats आश से खाना चालू करें जिससे हम कैंसर जैसी भयानक विमारी से बच सकते है Oats में फाइबर और मैंगनेशियम पाया जाता है जो दिमाग में सेरोटीन की मातरा को बढ़ाता है जिसके मानसिक शान्त रहता है जिसकी वज़े से आप हमेशा स्ट्रेस रहते हो और नीन अच्छी नहीं आती है तो अगर तो आपको नीन अच्छी आने लगेगी आप चाहें तो इसमें ब्लूबेरी भी डाल के खा सकते हैं जिसमें विटामिन सी पाया जाता है तो तनाव से लडने के लिए Oats बहुत अच्छा है स्वास्ते के साथ साथ Oats सौंदर ये के लिए भी लाबदायक है इसके प्रयोक से स्कीन पर ग्लो बरकरार रहता है Oats आपकी तवचा की नमी देता है मुलायम बनाता है साथ ही साथ जिनकी तवचा ड्राइ है या बहुत ही जादा खुजली या जलन होने वाली है तो Oats बहुत उडपियोगी है उनके लिए इसके लिए एक चमच Oats को दूद में भीगो कर इसका पेस बना ले और इस पेस को चेहरे पर लगाए इससे आपकी तवचा पर ग्लो आएगा इस पेस को आप हाथ और पेरो पे भी मल सकते है पिंपल्स के लिए भी फाइदे मंद है ये जब भी आप Oats को पकाए तो उसमें थोड़ा सा लेकर पिंपल्स पर लगा दे पका हुआ Oats चेहरे पर आईल को खतम करता है और पिंपल्स को भी ठीक करता है और आने वाले पिंपल्स को रोगता है तो देखा आपने कि Oats के कितने सारे लाब है हमारे सौंदरी के लिए और शारीर के लिए तो मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वो हिट लाइक को अभी के अभी लाइक करे और उसके बाद मेरे चानल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर कर सकते है WhatsApp, Facebook या Twitter पे और ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद दोस्तो